ಮಾಂಡವ್ಯ ಋಷಿಯ ಪುಣ್ಯಭೂಮಿ ಸಕ್ಕರೆಯ ನಾಡು Mandya ದ ಜನತೆಗೆ ನಾನಾ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ಆದಿಚುಂಚನಗಿರಿ ಮಠಕ್ಕೆ ನಾನಾ ಭಕ್ತಿಪೂರ್ವಕ ನಮಸ್ಗಳು. Mandya जिले के आप सभी उपस्थित उत्साही कार्यकर्ताओं का मैं उत्तर प्रदेश की धरती से यहां आकर के हृदय से अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। उत्तर प्रदेश और कर्नाटक का संबंध आज से नहीं, त्रेता युग से है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के वनवास के सबसे अभिन्न सहयोगी के रूप में कोई मिला था तो बजरंग बली हनुमान जी मिले थे। इसी कर्नाटक की धरती में उनका जन्म हुआ और इसीलिए आप देखते होंगे ये मित्रता कितनी अभिन्न है, कितनी अभिन्न मित्रता है। और ये भक्त और स्वामी का संबंध किस प्रकार से एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। दुनिया में जहां कहीं भी भगवान राम का मंदिर होगा वहां हनुमान जी का मंदिर जरूर होगा। और ये संबंधों की व्यवस्था केवल वहीं से नहीं, मैंने यहां पर पहले कहा कि आदि चुंचनगिरी मठ यहां पर स्थित है, भैरेश्वर स्वामी जी महाराज वहां पर विराजमान हैं। दुनिया के 20 बड़े देश जी ट्वेंटी के देशों का नेतृत्व भी भारत के हाथों में आया है। ये भारत के सामर्थ्य और भारत की शक्ति का परिचय और भारत की आप जैसी प्रतिभाओं का परिचय वैश्विक मंच पर देता है। मित्रों, जब कर्नाटक की बात आती है तो वैश्विक मंच पर कर्नाटक ने आईटी के सेक्टर में जो धाक जमाई है, भारत की युवा प्रतिभाओं को दुनिया के अंदर कर्नाटक ने बेंगलुरु का उसका सबसे बड़े हब के रूप में स्थापित किया है। ये बेंगलुरु का आईटी के सबसे बड़े हब के रूप में स्थापित होना यह साबित करता है कि हमारे पास सामर्थ्य है, हमारे पास शक्ति है, हमारे पास सब कुछ है। लेकिन 2014 के पहले नेतृत्व नहीं था। 2014 में प्रधानमंत्री मोदी जी का नेतृत्व मिला। आज भारत की सामर्थ्य वैश्विक मंच पर दिखाई दे रही है। और इसीलिए आज आपने देखा होगा, कांग्रेस विकास की बात करती है, विकास की बातें करती है, बड़ी-बड़ी, बड़े-बड़े दावे करते हैं, लेकिन विकास की उसकी हकीकत क्या थी? पंचवर्षीय योजना।